हेलो फ्रेंड्स, मैं रविंद्र कुमार रवि, मेरे इस YouTube channel R K R graphics में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में Adobe PageMaker seven point zero का कुछ खास शॉर्टकट कमांड बताऊंगा, जिसे इस्तेमाल करके आप बहुत ही तेज़ी से कोई भी मैटर पेजमेकर में डिजाइन कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, पेजमेकर का मैं बीस शॉर्टकट की टाइप करके रखा हूँ। पेजमेकर में मैटर डिजाइन करते समय सबसे ज़्यादा यूज करते हैं सारे कमांड को। दोस्तों पेजमेकर का बहुत सारे कमांड है, लेकिन मैटर डिजाइन करते समय ये सारे कमांड को सबसे ज़्यादा यूज करते हैं। दोस्तों आप भी ये सारे कमांड यूज करके पेजमेकर में कोई भी मैटर फुल स्पीड में डिजाइन कर सकते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और लाइक भी कर दीजिए। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल कर दीजिए और भी इस तरह का नए नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले पेजमेकर को ओपन करेंगे। ओपन होने के बाद इस तरह से ए फोर साइज़ का पहले पेज बना लेंगे। फाइल में जाकर न्यू में जाकर यहाँ से ए फोर साइज का पहले पेज बना लेंगे। उसके बाद इस टेक्स्ट टूल से पहले कोई मैटर इसमें टाइप करेंगे। दोस्तों पेजमेकर में जब आप मैटर टाइप कर लेंगे तो सबसे पहले मैटर का टेक्स्ट साइज देखेंगे कितने साइज का है। ये देखिए कंट्रोल पैलेट में यहाँ दिखा देगा बारह पॉइंट का भी साइज़ है टेक्स्ट जो मैं अभी लिखा हूँ। इस टेक्स्ट को बड़ा करने के लिए, फॉन्ट चेंज करने के लिए सबसे पहले इसे सेलेक्ट करना पड़ता है। सेलेक्ट करने के लिए कर्सर रखेंगे, कहीं भी टेक्स्ट के साथ कर्सर रखेंगे। उसके बाद फर्स्ट नंबर का कमांड यूज करेंगे, कंट्रोल प्लस ए को प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो सारे सेलेक्ट हो जाएगा। अभी मैं आपको प्रेस करके दिखाता हूँ कीबोर्ड से। कंट्रोल ए को प्रेस करेंगे तो सारे टेक्स्ट सेलेक्ट हो जाएगा एक बार में। जितने भी टेक्स्ट लिखे होंगे आप एरिया सेलेक्ट करके उतना सारे टेक्स्ट एक बार में सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, स्टाइलिश कोई फॉन्ट रख सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी फॉन्ट रखना चाहते हैं उस फॉन्ट को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद इस टेक्स्ट को बड़ा करने के लिए दूसरे नंबर को कमांड का यूज करेंगे, control plus shift plus greater than sign को प्रेस करेंगे कीबोर्ड से। अभी मैं आपको प्रेस करके दिखाता हूँ। कीबोर्ड से प्रेस करेंगे, control shift greater than sign को प्रेस करेंगे। जितना बार प्रेस करेंगे उतना इस टेक्स्ट का साइज बढ़ेगा। ये देखिए आप यहाँ से कंट्रोल पैलेट से देख सकते हैं, जितना बार प्रेस करेंगे control shift greater than sign को प्रेस करेंगे तो इसका साइज बढ़ेगा। टेक्स्ट साइज बढ़ाने के लिए शॉर्टकट कमांड है control plus shift plus greater than sign. इस तरह से शॉर्टकट कमांड से टेक्स्ट का साइज बढ़ा सकते हैं। उसके बाद अब इस टेक्स्ट को फिर से छोटा करना है तो तीसरे नंबर कमांड का यूज करेंगे, control plus shift plus less than sign को प्रेस करेंगे तो टेक्स्ट छोटा हो जाएगा। फिर से control shift less than sign को जितने बार प्रेस करेंगे उतने पॉइंट छोटा होगा टेक्स्ट। इस तरह से आप शॉर्टकट कमांड से टेक्स्ट को छोटा बड़ा कर सकते हैं कीबोर्ड से।
उसके बाद इस टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो चौथे नंबर कमांड का यूज करेंगे। Control plus shift plus B को प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो टेक्स्ट बोल्ड में हो जाएगा। अभी मैं प्रेस करके आपको दिखाता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट और बी को प्रेस करेंगे, ये देखिए टेक्स्ट बोल्ड हो गया। फिर से इस को अनबोल्ड करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट दबा कर रखेंगे और फिर से बी को प्रेस करेंगे तो अनबोल्ड हो जाएगा। इस तरह से चौथे नंबर कमांड से आप टेक्स्ट को बोल्ड अनबोल्ड कर सकते हैं। उसके बाद इस टेक्स्ट को सेंटर में करने के लिए पाँचवें नंबर का कमांड यूज करते हैं। Control plus shift plus C press करेंगे तो जितना भी टेक्स्ट है पेज के सेंटर में हो जाएगा। अभी मैं प्रेस करके दिखाता हूँ आपको। कंट्रोल शिफ्ट सी को प्रेस करेंगे, देखिए सारे टेक्स्ट सेंटर में हो गया। जितना एरिया सेलेक्ट किए होंगे उतने एरिया के सेंटर में हो जाएगा सारे टेक्स्ट जितना लिखे होंगे। Control plus shift plus C press करेंगे तो अब ये सारे टेक्स्ट को राइट साइड में करना है तो राइट साइड में करने के लिए छठे नंबर का कमांड को यूज करते हैं। Control plus shift plus R को प्रेस करेंगे तो राइट साइड में सारे टेक्स्ट चला जाएगा। अभी मैं प्रेस करके दिखाता हूँ आपको। कंट्रोल शिफ्ट और आर को प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, देखिए सारे टेक्स्ट राइट साइड में आ गया। अब इस सारे टेक्स्ट को फिर से लेफ्ट साइड में करना है तो सातवें नंबर कमांड देखेंगे, control plus shift plus L press करेंगे तो लेफ्ट साइड में टेक्स्ट हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट दबा कर रखेंगे और एल को प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, देखिए प्रेस करने के बाद लेफ्ट साइड में हो जाएगा टेक्स्ट। इस तरह से आप ये तीनों कमांड से टेक्स्ट को सेंटर राइट लेफ्ट साइड में कर सकते हैं। उसके बाद ये सारे टेक्स्ट को जितना एरिया सेलेक्ट किए होंगे उतने एरिया में फिट करना चाहते हैं तो आठवें नंबर कमांड को यूज करेंगे। Control plus shift plus F press करेंगे तो सारे टेक्स्ट फिट हो जाएगा जितना एरिया सेलेक्ट किए होंगे उतने में। अभी देखिए मैं फिट करके दिखाता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट कीबोर्ड से दबा कर रखेंगे और एफ प्रेस करेंगे तो देखिए टेक्स्ट सारे फिट हो जाएगा जितना एरिया सेलेक्ट किए हैं। इस तरह से फिर से इस, इसको लेफ्ट साइड करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट दबा कर रखेंगे और एल प्रेस करेंगे तो लेफ्ट साइड में हो जाएगा। उसके बाद टेक्स्ट को इटैलिक करने के लिए नौवें नंबर का कमांड देखिए, control plus shift plus I, I से इटैलिक होता है। अभी मैं प्रेस करके आपको दिखाता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट को दबा कर रखेंगे कीबोर्ड से और आई को प्रेस करेंगे तो देखिए टेक्स्ट सारे इटैलिक हो जाएगा, जितना सेलेक्ट किए होंगे उतना टेक्स्ट इटैलिक में हो जाएगा। फिर से इसे इटैलिक हटाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट को दबा कर रखेंगे और आई प्रेस करेंगे तो फिर से टेक्स्ट सारे सीधा हो जाएगा बिल्कुल। अब इस टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन करना है। अंडरलाइन करने के लिए दसवें नंबर कमांड को यूज करते हैं। Control plus shift plus U को प्रेस करेंगे तो अंडरलाइन हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट दबा कर रखेंगे, you press करेंगे तो देखिए टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन हो जाएगा। सारे जितना भी सेलेक्ट किए होंगे उसके नीचे अंडरलाइन हो जाएगा। फिर से इस अंडरलाइन को हटाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट दबा कर रखेंगे और यू को प्रेस करेंगे तो अंडरलाइन हट जाएगा। उसके बाद इस टेक्स्ट को अभी स्मॉल लेटर में लिखे हुए हैं, कैपिटल लेटर में करने के लिए आप एक बार में ही कर सकते हैं सारे टेक्स्ट को। कैपिटल लेटर करने के लिए ग्यारह नंबर का कमांड यूज करते हैं। Control plus shift plus K press करेंगे कीबोर्ड से तो सारे कैपिटल लेटर में हो जाएगा टेक्स्ट। अभी प्रेस करके दिखाता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट दबा कर रखेंगे कीबोर्ड से और के प्रेस करेंगे तो देखिए कैपिटल लेटर में सारे टेक्स्ट हो जाएगा। जितने भी टेक्स्ट आप लिखे होंगे एक बार में सेलेक्ट करके कैपिटल लेटर में कर सकते हैं। फिर से स्मॉल लेटर करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट दबाकर के बटन को प्रेस करेंगे, फिर से स्मॉल लेटर में हो जाएगा। उसके बाद पेज को बड़ा करने के लिए बारह नंबर का कमांड यूज करते हैं। Control plus equal to sign, control equal to sign को प्रेस करेंगे। ये देखिए पेज को जितना भी बड़ा करेंगे उतना बड़ा कर सकते हैं। फिर से पेज को छोटा करने के लिए कंट्रोल माइनस साइन को प्रेस करेंगे तो फिर से पेज छोटा हो जाएगा। ये देखिए यहाँ बारह और तेरह नंबर का कमांड यूज करते हैं पेज को बड़ा छोटा करने के लिए। दोस्तों अगर पेज बहुत बड़ा हो जाता है या छोटा हो जाता है उसे फिर से एक्चुअल साइज करने के लिए चौदह नंबर कमांड को यूज करते हैं। कंट्रोल प्लस जीरो प्रेस करेंगे तो ये एक्चुअल साइज हो जाएगा। अभी देखिए मैं इसे छोटा करके दिखाता हूँ। कंट्रोल माइनस प्रेस कर रहा हूँ, ये छोटा हो गया। साइज का पेज था उतने साइज फिर से करने के लिए कंट्रोल जीरो प्रेस करेंगे तो ये फिर से उतने ही साइज का हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद इस टेक्स्ट को कॉपी करके दूसरे जगह पेस्ट करना है तो कॉपी पेस्ट करने के लिए देखिए पंद्रह और सोलह नंबर का, का कमांड यूज करते हैं। सारे टेक्स्ट को कॉपी करना है तो कंट्रोल ए से सेलेक्ट रखेंगे। अगर सारे टेक्स्ट को कॉपी नहीं करना है, सिर्फ आर के आर ग्राफिक्स को मैं कॉपी करके दिखाता हूँ। टेक्स्ट टूल से ड्रैग करके पहले सेलेक्ट कर ले और कंट्रोल सी प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो कॉपी हो जाएगा। ये देखिए कंट्रोल सी में प्रेस कर दिया, कॉपी हो गया है। कर्सर कहीं रहकर कंट्रोल भी प्रेस करेंगे तो ये टेक्स्ट जो कॉपी किए हैं पेस्ट हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कंट्रोल भी प्रेस किया, ये टेक्स्ट यहाँ से कॉपी होकर यहाँ पेस्ट हो गया। कंट्रोल सी से कॉपी कर सकते हैं टेक्स्ट को और कंट्रोल we से पेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद इस टेक्स्ट को फिर से कट करके इसी लाइन में रखना है, पेस्ट करना है। तो कट करने के लिए यहाँ से मूव करने के लिए सत्रह नंबर कमांड को यूज करेंगे। कंट्रोल प्लस एक्स प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो ये कट हो जाएगा और यहाँ फिर से कंट्रोल we कर देंगे तो पेस्ट हो जाएगा। अभी मैं आपको कट करके इसको दिखाता हूँ। टेक्स्ट टूल से इसे सेलेक्ट रखेंगे, कंट्रोल ए से सेलेक्ट होने के बाद कंट्रोल एक्स प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, देखिए कट हो गया। फिर से कर्सर यहाँ ले जाकर आप इसके आगे इसे पेस्ट कर सकते हैं। कंट्रोल we press करेंगे तो यहाँ पेस्ट हो जाएगा। देखिए पेस्ट हो गया। अब इसे फिर से बैक करना है तो अठारह नंबर का कमांड यूज करेंगे, कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करेंगे तो फिर से बैक हो जाएगा, टेक्स्ट यहाँ से हट जाएगा। कंट्रोल जेड प्रेस करके दिखाता हूँ, कंट्रोल जेड कीबोर्ड से प्रेस करेंगे ये हट जाएगा यहाँ से। अब इसे फिर से कहीं मैं पेस्ट करके दिखा देता हूँ। कर्सर यहाँ रखेंगे और यहाँ कंट्रोल we press करेंगे, देखिए फिर से यहाँ बैक करके पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों पिक टूल से आप देख सकते हैं जितने बार एरिया सेलेक्ट करके कोई टेक्स्ट टाइप करेंगे, कोई लोगो लाएंगे तो यहाँ से देखिए पिक टूल से आप देख सकते हैं। ये देखिए ये अलग है, ये सेलेक्ट दिखा रहा है अलग है। पिक टूल से टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए ये अलग है और ये आर के आर ग्राफिक्स ये भी अलग है। अब ये सबको एक साथ ग्रुप करना है। ग्रुप करने के लिए कंट्रोल जी कमांड होता है, तो पहले इसे सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल ए से, ये देखिए कंट्रोल ए प्रेस करेंगे तो सारे एक साथ में सेलेक्ट हो जाएगा। अब कंट्रोल जी प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो एक साथ में जुड़ जाएगा, ग्रुप हो जाएगा। ये देखिए मैं प्रेस करता हूँ कंट्रोल जी, अब एक साथ में जुड़ गया शॉर्टकट कमांड और जो मैं टेक्स्ट टाइप करके रखा था ये देखिए तीनों एक साथ में ग्रुप हो गया। अब एक जगह से दूसरे जगह इस तरह से ग्रुप करके आप ले जा सकते हैं। फिर से इसे अनग्रुप करने के लिए ये बीसवें नंबर का कमांड यूज करेंगे, control plus shift plus G press करेंगे तो फिर से अनग्रुप हो जाएगा। अभी मैं प्रेस करके दिखाता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट जी प्रेस करेंगे, ये देखिए अनग्रुप हो गया। अब ये सब अलग अलग हो जाएगा इस तरह से। जितने भी आप लोगो लाए होंगे एक बार में ग्रुप किए होंगे, इस दोनों कमांड से कंट्रोल जी से ग्रुप कर सकते हैं और control plus shift plus G से अनग्रुप कर सकते हैं। दोस्तों ये था पेजमेकर का कुछ खास शॉर्टकट कमांड। ये सारे कमांड यूज करके पेजमेकर में आप बिल्कुल तेज़ी के साथ कोई भी मैटर डिजाइन कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।